हेलो दोस्तों कैलिक्राफी क्रियेटर्स में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे महाशिवरात्री पर निबंध महाशिवरात्री हिंदूओं का एक धार्मिक त्योहार है जिसे हिंदू धर्म के प्रमुक्तेपता भगवान शिब तथा देवी पार्वती जी के विबाह के दिन के रूप में मनाया जाता है महाशिवरात्री का पर्व फालगुन मास में क्रिश्न पक्ष की चतुर्दसी को मनाया जाता है इस तिन शिब भक्त एबम शिब में श्रद्धा रखने वाले लोग ब्रत उपबास रखते हैं और विशेश रूप से भग्वान शिब की आराधना करते हैं महाशिवरात्री को लेकर भग्वान शिब से जुड़ी कुछ मान्यताएं प्रचलित हैं ऐसा माना जाता है कि इस विशेश दिन ही ब्रह्मा के रूप में मध्यरात्री को भग्वान शिब का अवतरण हुआ था वहीं यह भी मान्यताएं कि इसी दिन भग्वान शिब ने तांडब कर अपना तीसरा नेत्र खोला था और ब्रह्मान्ड को इस नेत्र की ज्वाला से समाप्त किया था इसके अलाबा कई इस्थानों पर इस दिन को भग्वान शिब के जन्मोत सब के रूप में भी मनाया जाता है वैसे तो प्रत्यक माह में एक शिबरात्री होती है परन्तु फाल्गुन माह की कृष्ण चतुर्दसी को आने वाली इस शिबरात्री का अत्यंत महत्तो है इसलिए इसे महा शिबरात्री कहा जाता है बास्तव में महा शिबरात्री भग्वान शिब की आराधना का ही पर्व है जब धर्म प्रेमी लोग महा देव का विधी विधान के साथ पूजन अर्चन करते हैं तथा उनसे आशिरवात प्राप्त करते हैं इस दिन शिब मंदिरों में बड़ी संख्या में भक्तो की भीड उमड़ती है जो शिब के दर्शन पूजन कर स्वयम को सौभग्यशाली मानते हैं महा शिबरात्री के दिन सिब जी का विभिन बस्तूओं से पूजन बा अभिशेक किया जाता है और बेल पत्र, धतूरा, बेर, उमवी, आदी अर पित किये जाते हैं दिन भर उकबास रखकर पूजन करने के बाद शाम के समय फलाहार किया जाता है वीडियो देखने के लिए धन्यबाद वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तेंक यू